हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर दलबीर सिंह। आप देख रहे हैं YouTube channel quest India. दोस्तों, Haryana GK की सीरीज चली हुई है, इसमें एक छठा वीडियो मैं डाल रहा हूं जिसके अंदर डिस्ट्रिक्ट मैंने लिया है Karnal को। इससे पहले हम पांच वीडियो बना चुके हैं, यदि आपने वो मिस कर दिए तो आप आई बटन में जाइएगा, उनको चेक कीजिएगा। और इसी के साथ में छठे वीडियो को Karnal को आप इसी प्रकार से सपोर्ट अपना दीजिएगा। और हम इसके क्वेश्चंस को अब शुरू करते हैं। इसको पूरा देखने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। एक बार फिर से आपका स्वागत है। सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे सामने, when was the Karnal district formed? Karnal district दोस्तों जब हरियाणा पंजाब से अलग हुआ था 1966 में, तो उस समय पे Karnal District साथ में ही बना था, यानी कि सात डिस्ट्रिक्ट उस समय पे थे उन्नीस सौ छियासठ में, और उसी समय पे एक नवंबर को Karnal District भी फॉर्म में आया था। उसके बाद में चलते हैं दोस्तों दूसरे क्वेश्चन पे, who founded the city of Karnal? Karnal city को किस की स्थापना है, फिर ये कहें कि Karnal शहर की स्थापना किसने की थी, तो इसका आंसर है राजा कर्ण के द्वारा। अब राजा कर्ण के बारे में यदि आप नहीं जानते तो मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूं कि ये राजा कर्ण महाभारत कालीन जो करेक्टर हैं वहां से लिया गया है, उस कर्ण की बात ये हो रही है। उसके बाद आप ये नहीं सोचिए कि मॉडर्न इंडिया के अंदर या एंशिएंट हिस्ट्री के अंदर या मेडिवल हिस्ट्री के अंदर कोई राजा कर्ण दूसरा था। ये महाभारत काल की बात है कि कर्ण जो नगरी है, कर्ण नगरी कहें, कर्ण सिटी कहें, ये एक्चुअल में दुर्योधन ने गिफ्ट में दिया था राजा कर्ण को, और उसी के नाम से यहाँ पे इसका नाम Karnal पड़ा। पहला इसको कर्णी नगरी कहते थे, बाद में इसका नाम Karnal पड़ा। यहाँ पे एक कर्ण लेक भी है, और कर्ण, राजा कर्ण जो महाभारत कालीन थे, यानी कि युधिष्ठिर के बड़े भाई आप कह सकते हैं, तो उनसे रिलेटेड यहाँ पे बहुत सारी चिन्ह, बहुत सारे निशान, बहुत सारे आपको इस प्रकार की चीजें मिलेंगी जो कर्ण को डायरेक्टली कोरिलेट यहाँ से करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, वो है Karnal शहर का उपनाम क्या है? तो कर्ण नगरी या हरियाणा का पेरिस भी से दोस्तों कहा जाता है, आप इसको याद रखिएगा, हरियाणा का पेरिस भी से कहते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, वो है कि what is the total area of Karnal district? Karnal district का एरिया है जो पच्चीस सौ बीस स्क्वायर किलोमीटर है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, वो है कि नंबर ऑफ डिवीजन कितने हैं Karnal के अंदर, और ये आपको पता होना चाहिए कि चार डिवीजन है Karnal के अंदर। एक है Karnal, दूसरा है इंद्री, तीसरा है असंध और चौथा है गरौंडा। उसके बाद तहसील की बात करते हैं कि नंबर ऑफ तहसील कितनी है Karnal District के अंदर, ये है पांच। इसमें Karnal, असंध, नीलोखेड़ी, इंद्री और गरौंडा, ये पांच तहसील यहाँ पे हैं। इसके बाद में सब तहसील की बात करते हैं तो ये तीन हैं। पहली है इसमें निसिंग, दूसरी है बल्ला। ये बल्ला आप बड़ा गांव है जो, उसको आप समझिए, ये बल्ला नहीं बड़ा है। और तीसरी है निंगदू। अब निंगदू को आप किस प्रकार से प्रोनाउंसिएशन करेंगे, हो सकता है आपकी थोड़ी बहुत डिफरेंट हो। दोस्तों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Karnal के अंदर प्लेस ऑफ इंटरेस्ट क्या है? ये मूर्ति से आप, ये जो पिक्चर यहाँ पे लगा रखी है, इससे आप क्या समझते हैं कि ये क्या चीज़ है? ये देखिए, ये है कलंदर शाह की टॉम। कलंदर शाह का मकबरा या फिर उसकी मजार कह सकते हैं।
यहाँ पे आप देखिए कलंदर शाह का मकबरा शहर के ठीक बाहर में स्थित है। कब्र संगमरमर से बनी हुई है। इसे मूर्तिकला से सजाया गया है। मकबरे का निर्माण दिल्ली के सम्राट गयासुद्दीन और बू अली कलंदर शाह एक प्रसिद्ध मुस्लिम सावंत और ऋषि की स्मृति में यहाँ पे बनवाया गया है। उसके बाद में ये सेकंड पिक्चर आपके सामने है, इसके बारे में आप कुछ जानते हैं। ये है सीता मई का टेम्पल। सीता माई का टेम्पल के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन यहाँ पे पढ़िए। Karnal के पास सीता माई गांव में स्थित है। प्राचीन मंदिर एक अनूठी विशेषता है। यह शायद भारत में देवी सीता का एकमात्र मंदिर है, यानी कि देवी सीता, ये सीता रामायण काल से रिलेटेड है, यानी कि रामायण में जो सीता करेक्टर था उससे रिलेटेड है। ये कहा जाता है कि सीता माई मंदिर ठीक वही स्थान पर है, वही स्थान पर स्थित है जहां पर धरती माता ने देवी सीता माँ को निगल लिया था, यानी कि धरती में जब देवी सीता माँ समा गई थी। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं और इसे देख के, इस पिक्चर को देख के भी आपको कुछ अंदाजा आएगा। ये है दोस्तों मित्रा साहिब की टॉम। अब मित्रा साहिब की टॉम के बारे में, यह मकबरा एक संत सैयद मोहम्मद की याद में खड़ा हुआ है। इसका नाम, उर्फ नाम जिसको कहते हैं, वो मीरान साहिब, जिनकी मृत्यु हुई थी 899 ईस्वी में। ये एक ब्राह्मण लड़की को एक राजा के चंगुल से, युद्ध हो रहा था उस समय पे राजा के चंगुल से बचाया था एक ब्राह्मण लड़की को, तो उसी की याद में बनाया गया है। दोस्तों ये आपको ये बिल्डिंग, ये 5 स्टार होटल की है, ये आपको कुछ याद दिलाती होगी। ये है नूर महल और ये 5 स्टार होटल है एक्चुअल में Karnal में। तो इसके बारे में थोड़ा बहुत आपको नॉलेज होगा ज़रूर। ये 5 स्टार डिलक्स होटल है और इसके अंदर प्लेटियल आर्किटेक्चर या फिर डिफरेंट टाइप का एक आर्किटेक्चर है वो यहाँ पे यूज किया गया है। दोस्तों इस पिक्चर के बारे में भी आप थोड़ा सा समझ गए होंगे। ये क्या है, कर्ण लेक है। और कर्ण लेक, यदि आपने Karnal की विजिट की है और कर्ण लेक पे आप नहीं गए हैं तो आपने गलती की है कि आप Karnal में कर्ण लेक की विजिट जरूर करें। इस स्थान पर कर्ण ने कर्ण के कट्टर शत्रु अर्जुन के गॉडफादर इंद्र को अपना सुरक्षा कवच प्रदान कर दिया था। कर्ण के बारे में आप जानते होंगे कि उसे ग्रेट दानी मतलब डोनर, उससे बढ़िया आज तक नहीं हुआ। पूरे इतिहास काल में देखा जाए तो कर्ण जितना डोनर, कर्ण जितना दानी कोई व्यक्ति नहीं हुआ, इसलिए कर्ण को दानी के तौर पे भी याद किया जाता है। Karnal District के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, वो हमें जरूर समझ लेनी चाहिए। 100 क्वेश्चंस हैं, इनमें से 100 से कुछ ज़्यादा ही हैं, तो इनमें से Karnal District के बारे में आप देखिएगा। It was used by East India Company Army as refugee during the Indian Rebellion 1857 में। 1857 में रिफ्यूजी के लिए Karnal को चूज किया गया था, यहाँ पे रिफ्यूजी कैंप लगाए गए थे। उसके बाद में बैटल ऑफ Karnal हुई, वो पहली जो थी नादर शाह जो पर्सिया के थे और मुगल एम्पायर ने इसके बीच में 1739 में Karnal की लड़ाई हुई थी। दोस्तों मूलचंद जैन के बारे में कुछ आप जानते होंगे, उसे रेफर किया जाता है हरियाणा के गांधी के तौर पे, और वो Karnal में उनका स्वागत हुआ था।
Of the prominent leader थे इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट से रिलेटेड, आज़ादी की लड़ाई में बहुत प्रोमिनेंट लीडर थे मूलचंद जैन। Karnal का 24वां स्थान है। 4000 बेस्ट सिटी डिक्लेयर किए गए थे 2019 में और ये स्वच्छ भारत से रिलेटेड थे, तो 24वां रैंक Karnal का उसमें आता है, यानी कि स्वच्छ भारत के अभियान में देखा जाए तो Karnal का 24वां रैंक था और हरियाणा में प्रथम स्थान इसका था। Karnal was selected one of the hundred Indian cities, जो स्मार्ट सिटी एक कैंपेन चली थी, यानी कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की एक फ्लैगशिप स्मार्ट सिटी योजना है, उसके तहत Karnal को चूज किया गया था और ये पहला शहर था जो चूज किया गया था हरियाणा का Karnal. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं और वो है एमपी से रिलेटेड। ये है member of parliament. Member of parliament कौन है Karnal का, ये आपको पता होना चाहिए, संजीव भाटिया जी अभी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं। उसके बाद में एमएलए और सीएम, ये तो आप समझ ही गए होंगे, Karnal के अंदर मनोहर लाल खट्टर जी, श्रीमान मनोहर लाल खट्टर जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो Karnal से हैं और फिलहाल चीफ मिनिस्टर हैं हरियाणा के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कल्पना चावला का। Kalpana Chawla first Indo American women astronaut थी। 2003 में Chawla was one of the seven crew member that died in space shuttle Columbia disaster. 2003 में इनकी मृत्यु हो गई थी। कोलंबिया इनके शटल का नाम था, स्पेस शटल का या फिर व्हीकल का नाम कहें, जो मतलब स्पेस में गया था और एक्चुअल में 2003 में डिजास्टर हो गया था जिसमें कल्पना चावला मर गई थी। उसके बाद देखते हैं मूलचंद जैन। मूलचंद जैन के बारे में थोड़ा बहुत आपने देखा कि वो फ्रीडम फाइटर हैं, Karnal से रिलेटेड हैं। अनीस बनवाला, अनीस बनवाला इंडियन शूटर हैं, वो Karnal से हैं, हरियाणा से, और उन्होंने कम्पीट किया था 25 मीटर का रैपिड फायर पिस्तौल, 25 मीटर पिस्तौल में और 25 स्टैंड पिस्तौल इवेंट में उन्होंने फाइट किया था। नवदीप सैनी जी, नवदीप सैनी हैं अमरजीत नवदीप सैनी का पूरा नाम है। 23 नवंबर उन्नीस सौ बानवे को पैदा हुए, इंडियन क्रिकेटर हैं। उन्होंने दिल्ली में, दिल्ली की तरफ से 2013 तक खेला और उसके बाद में इंटरनेशनल उन्होंने डेब्यू शुरू किया 2019 में अगस्त में। Karnal education के बारे में एक एनडीआरआई, एनडीआरआई के बारे में आप जानते होंगे, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद है और ये आज की खबर है। एक्चुअल में मैं दिसंबर महीने की 4 तारीख को रिकॉर्ड कर रहा हूं और ये आज के न्यूज़पेपर की कटिंग मैंने यहाँ पे लगाई है और इसमें क्या लिखा गया है ये आप देखिए कि जिसमें Karnal के national dairy research institute NDRI तीसरी बार पहले स्थान पर आया है। एनडीआर, ये एनडीआर समझ गए होंगे, कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा, इसमें नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट इसका पूरा नाम है। पहले मैंने शायद कुछ गलत बोल दिया कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, एक्चुअल में इसके द्वारा रैंकिंग प्रदान की गई और नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट ये है। और यदि आप एनडीआरआई की तरफ जाते हैं, Karnal में जाते हैं, तो एनडीआरआई में आप जरूर जाइएगा, वहाँ का जो घी मिलता है, मतलब रिफाइंड घी जिसको आप कह सकते हैं, तो वो घी बड़ा फेमस है और हरियाणा में अलग अलग एरिया से लोग आते हैं, इस घी को खरीदते हैं। मैं भी एक दो बार Karnal में गया तो मैं खरीद के लाया हूँ, तो आप भी इसको चेक कीजिएगा, बहुत ही अच्छा और उच्च स्तर का ही माना जाता है। दोस्तों जो नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है ये एक प्रीमियम इंस्टीट्यूट है हरियाणा का, और ये इंस्टीट्यूट का जो स्टेटस है वो डीम्ड यूनिवर्सिटी स्टेटस प्राप्त हुआ है उन्नीस सौ नवासी में। एनडीआरआई के बारे में थोड़ा सा आपको और भी बताएंगे, वो अगले क्वेश्चन में है, तब तक हम वेट कीजिए। और दोस्तों मैं आपसे एक अपील करूंगा कि इस वीडियो को ना शुरू से आखिर तक आप जरूर देखिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन इसके अंदर ऐसे इंपॉर्टेंट हैं जो आपके काम आएंगे। इसी के साथ में मैं दोस्तों आपसे एक अपील करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, इसके साथ में आप लाइक भी जरूर कर दें। लाइक से हमें कोई मुनाफा या किसी प्रकार की आमदनी नहीं है, परंतु उससे थोड़ा सा मोटिवेशन जरूर मिलता है कि आप लाइक जरूर कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, वो है एनडीआरआई की हिस्ट्री। और हिस्ट्री में क्या है कि नेशनल जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो बेंगलोर में स्थापित हुआ था 1923 में और इसका नाम था Imperial Institute of Animal Husbandry and Dairying. 1936 में इसका रीनाम कर दिया, मतलब इसका नाम बदल दिया और इंपीरियल डेयरी इंस्टीट्यूट इसका नाम रख दिया। और इंडिपेंडेंस के बाद में उन्नीस सौ सैंतालीस में इसका रीनेम दोबारा से फिर कर दिया और अब इसका एनडीआरआई इसका नाम है, जैसे नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट इसका फिलहाल नाम है। 1955 में इंस्टीट्यूट का जो हेडक्वार्टर है वो Karnal में मूव कर दिया और उसे डीम्ड यूनिवर्सिटी का स्टेटस प्राप्त हो गया उन्नीस सौ नवासी में। तो ये नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो वो प्रीमियम डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है हरियाणा का और देश का भी। Karnal में education के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। ये है कि Karnal के अंदर एक स्कूल है बहुत important, Saint Theresa Convent Senior Secondary School. आप यदि Karnal के आसपास हैं तो अपने बच्चों को यहाँ जरूर पढ़ाइएगा, बहुत ही प्रसिद्ध स्कूल ये है और बहुत ही अच्छी education यहाँ पे है। इसके साथ में Kalpana Chawla government medical college है और इसी के साथ में महाराणा प्रताप हॉर्टिकल्चर यूनिवर्सिटी है यहाँ पे। इसी के साथ में Pandit Deen Dayal Upadhyay university health science यहीं पे है दोस्तों। इसी के साथ में कुंजपुरा का सैनिक स्कूल है, इसके भी मत भूलिएगा क्योंकि ये पहला स्कूल है हरियाणा का जो सैनिक स्कूल है। दोस्तों यहाँ पे Babu Moolchand Jain industrial training institute है Karnal के अंदर, आप इसको जाइट भी कह सकते हैं और ये गवर्नमेंट की आईआईटी है। इसी के साथ में दोस्तों दयाल सिंह कॉलेज है Karnal के अंदर। ये थी कुछ बहुत इंपॉर्टेंट education से रिलेटेड न्यूज जो Karnal के अंदर है। और Karnal के अंदर एक है Haryana institute of civil aviation aviation Haryana institute of civil aviation, जिसको Karnal फ्लाइंग क्लब के तौर पे भी जाना जाता है। और लास्ट में दोस्तों ICAR central soil salinity research institute भी यहाँ पे बना हुआ है, सैलिनिटी रिसर्च इंस्टीट्यूट Karnal के अंदर बना हुआ है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए Karnal से रिलेटेड।
उसके बाद में देखते हैं next question, which district of Haryana is known as the rice bowl of Haryana. ये Karnal ही है। एक्चुअल में धान का कटोरा Karnal को कहा जाता है, चावल का कटोरा भी आप इसे कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, which district of Haryana is the first in the production of mango. Actual में अंबाला और Karnal ये दो नाम इकट्ठे हैं, तो दोस्तों आप इन दोनों को याद रखिएगा, मैंगो प्रोडक्शन में हरियाणा में इनका प्रथम स्थान है। अगला क्वेश्चन है, in which district of Haryana is the Chakravarti lake located. Chakravarti lake located Karnal में है। कर्ण लेक के साथ में चक्रवर्ती लेक को भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, in which district of the state dark forest. Dark forest को आप जरूर याद रखिएगा, Karnal में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which district of Haryana state where is the only female chaupal founded. Female chaupal का मतलब ये है कि उसके अंदर सरपंच भी, सारे मेंबर भी फीमेल हैं। तो ये है दोस्तों उडाना, Karnal के अंदर उडाना गांव है Karnal में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये है कि what is the total number of Haryana flying club in which place. कौन से फ्लाइंग क्लब हैं और किस जगह पे हैं? तीन फ्लाइंग क्लब हैं, इनमें से एक Karnal में है, दूसरा हिसार में, तीसरा पिंजौर में है। पिंजौर यानी कि आप पंचकूला समझें। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, which place did the king Duryodhana give to Karna as a gift. ये मैं बात आपको पहले बता चुका हूं कि जो राजा दुर्योधन थे उन्होंने कर्ण को गिफ्ट में दिया था Karnal, जिसके बाद में Karnal के राजा कहलाए राजा कर्ण। और एक्चुअल में उसे दासपुत्र पुकारा था पांडवों ने, या फिर आप बात कहें कि उस लड़ाई में, और शायद यहाँ पे जो उनके गुरु द्रोणाचार्य थे उन्होंने ये कहा था कि इस लड़ाई में आप भाग नहीं ले सकते क्योंकि आप दासपुत्र हैं। उस समय पे उत्तेजित होके राजा दुर्योधन ने डिक्लेयर कर दिया कि अब मैं कर्ण को दान में देता हूँ, गिफ्ट में देता हूँ Karnal, करणी नगरी को। और उसके बाद में Karnal का करणी नगरी स्थापित हुई। ये जो एरिया उसको दिया गया था उसी के बाद में Karnal नगर की स्थापना की गई थी राजा कर्ण के द्वारा, जिसे बाद में करणी नगरी और अब Karnal के तौर पे जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, where is the Gautam Rishi Ashram located. ये Karnal में है दोस्तों गौतम ऋषि, और गोंदर के अंदर ये लोकेटेड है पर्टिकुलरली। महर्षि वेदव्यास के पिता पाराशर का आश्रम कहाँ स्थित है? ये भी दोस्तों Karnal में है, बहलोलपुर जगह पे। Which is called the village of fair, यानी कि मेलों का गांव किसे कहा जाता है? सालवन गांव है दोस्तों Karnal में। यदि आप असंध की तरफ आओगे या फिर Karnal से जींद की तरफ आप आते हो तो आपको सालवन गांव मिलेगा। तो वहां पे ये इसे विलेज ऑफ फेयर्स यानी कि मेलों का गांव कहा जाता है। Which was the capital of king Salivan. ये सालवन और सालिवान एक ही समझे आप, इसमें स्पेलिंग थोड़ा सा इधर उधर हो गई है। तो सालवान कैपिटल क्या थी सालिवान राजा की, तो उसी के नाम पे सालवन गांव का नाम पड़ा था और सालवन को उन्होंने कैपिटल घोषित किया था। Where is the maximum production of guava and garlic in the state.
गार्लिक और गुआवा यानी कि अमरूद और अदरक की मैक्सिमम प्रोडक्शन कहाँ पे होता है दोस्तों? ये Karnal में होता है। अगला क्वेश्चन है, which was the capital of Abhimanyu son Parikshit? Parikshit की कैपिटल कौन सी थी? तो दोस्तों प्रतीक्षित की कैपिटल थी असंध Karnal. अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वो है हमारा where is the state first horticulture horticulture university Maharana Pratap horticulture university establish. दोस्तों Karnal में ही है। इसके बारे में शायद हम पहले भी देख चुके हैं कि हॉर्टिकल्चर यूनिवर्सिटी है जो महाराणा प्रताप, ये यहीं पे लोकेटेड है। और एक्चुअल में ये जगह है अजन अंजन सथली और ये गांव के अंदर विलेज है एक Karnal के अंदर। और छः नवंबर छः अप्रैल 2016 को नीदरलैंड के कोलेब्रेशन के द्वारा horticulture horticulture sorry university establish हुई थी। कई बार जबान थोड़ी सी लड़खड़ा जाती है, बहुत ही स्पीड में बोलना मुझे पड़ रहा है क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाती है, इसलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं दोस्तों, वेयर इज द इंस्क्रिप्शन, अभिलेख जिसको हम कहते हैं, written in the Kharosthi script. Kharosthi script में कौन सा अभिलेख मिलता है और कहाँ पे पाया जाता है? दोस्तों Karnal में पाया जाता है और इसके अंदर लेक के कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिलते हैं। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, where is the Haryana Institute of Rural Development establish? Rural development से जो इंस्टीट्यूट है वो हरियाणा के अंदर कहाँ पे लोकेटेड है? नीलोखेड़ी Karnal में लोकेटेड है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, और ये 1990 में स्टेब्लिश हुआ था। Where is the best quality basmati rice grown? Best quality के बासमती राइस हैं वो कहाँ पे पैदा किए जाते हैं? अब आप इसको Karnal मत कहिएगा, यहाँ पे आप देखिए तारावड़ी तराइन, तराइन का क्षेत्र है जो Karnal, तो वहाँ पे बेस्ट क्वालिटी के बासमती राइस पैदा होते हैं। और दोस्तों तराइन की, तराइन का युद्ध आपने सुना होगा, हिस्ट्री की यदि बात करते हो तो तराइन Karnal के अंदर यानी कि हरियाणा के अंदर लोकेटेड है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, where was the first Sainik school of the state establish? ऐसा कौन सा स्कूल है जो फर्स्ट सैनिक स्कूल हरियाणा के अंदर स्टेब्लिश हुआ था? दोस्तों कुंजपुरा Karnal के अंदर ये स्टेब्लिश हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, और हाँ ये भी इंफॉर्मेशन हमें ध्यान में रखनी होगी कि इसका उद्घाटन तत्कालीन रक्षा मंत्री वी के कृष्ण मेनन ने किया था और इसका लक्ष्य है सिदम सनंद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, which is the first city of Haryana to be settled in the planned manner? कौन सा ऐसा शहर है जो प्लानिंग के साथ में बसाया गया था और इसका नाम Karnal आता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, where is the famous tourist destination oasis? हाँ बहुत इंपॉर्टेंट, एक ओएसिस हरियाणा की ना एक सीरीज है पर्यटक स्थलों की, टूरिस्ट प्लेसेस की, और ये एक्चुअल में टूरिस्ट जो फेमस स्थान है उनके लिए एक गेस्ट हाउस का निर्माण किया गया है हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा, और ये गवर्नमेंट के ही हैं। ये अलग-अलग शहर में इनका अलग-अलग नाम मिलेगा। रोहतक में आप जाओगे मैना मिलेगा, इसी प्रकार से किसी और दूसरे शहर में जो दूसरा मिलेगा, और Karnal के अंदर ओएसिस के नाम से जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, where is the tallest church, tallest church of the Haryana located? सबसे ऊंची लंबी चर्च कहाँ पे है? और ये है कैंटोनमेंट Karnal, जिसकी हाइट है 35 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city is the beautiful bell built on the idol of Lord Krishna and Danveer Karna? Beautiful घंटी कहाँ बिल्ट की गई है? जो मूर्ति के ऊपर है, जिसके अंदर लॉर्ड शिवा और दानवीर कर्ण के ऊपर ये है, और ये दोस्तों Karnal में है। अगला क्वेश्चन है, which city did the English leave? अंग्रेजों ने जो छोड़ दिया था जब मलेरिया फैल गया था 1841 में। 1841 के मलेरिया आउटब्रेक में अंग्रेज किसके छोड़ के चले गए थे? Karnal को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हु इज द स्कल्प। अब इसकी प्रोनाउंसिएशन है ना, मेरे से थोड़ी सी बड़ी मुश्किल होती है बोलने में, इसमें एल साइलेंट होता है और ये स्कल्प क्या बोले, स्कल्प्टर, एल इसका साइलेंट है तो इसकी प्रोनाउंसिएशन आएगी स्कल्प्टर, और मैं इसको एल ना जबान में लड़खड़ा जाता है, स्कल्प्टर इसे कहेंगे। Who is the sculptor of the grand statue of Danveer Karna? तो मूर्तिकार, स्कल्प्टर होता है मूर्तिकार, और इसकी मूर्ति का स्कल्प्टर कौन था, मूर्तिकार कौन था? वीपी वर्मा। और ये मूर्ति 18 क्विंटल लोहे और एक कांस्य से निर्मित है। इस मूर्ति की स्थापना कर्णताल Karnal में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। At which place in the state of Haryana delinquent girls between the age of 7 to 18 are kept? जो डेलिक्वेंट गर्ल्स हैं, अपराधी लड़कियां हैं, 7 से 18 साल के बीच में उन्हें कहाँ रखा जाता है? Karnal में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, where is the sugar research centre establish in the state of Haryana? Sugar research centre कहाँ पे स्टेब्लिश किया गया हरियाणा में? और यह है उचानी Karnal में। अगला क्वेश्चन है, in which village of state during excavation the artifact of the Buddhist period Nandi and Shivling of Kushan period were found? कौन सा ऐसा राज्य के अंदर गांव है जिसकी खुदाई में कुछ आर्टिफैक्ट्स मिले थे, कलाकृतियां मिली थी जब बुद्धिस्ट पीरियड से रिलेटेड हैं, जैसे नंदी और शिवलिंग से? तो दोस्तों ये है फरीदपुर विलेज घरौंडा के अंदर Karnal में। अगला क्वेश्चन है, where is the oldest Kos Minar located in the state? और आंसर इसका कोहंड Karnal में, कोहंड Karnal में। Where was the first NCC academy of Haryana state been establish? NCC academy दोस्तों ये घरौंडा Karnal के अंदर एस्टेब्लिश है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है कि where were the maximum और most horse found in the state of Haryana in ancient time? Karnal के अंदर बहुत ज्यादा घोड़े पाए जाते थे पुराने समय में। Where is the Ochterlony Madam House built by the British located? Ochterlony और मैडम हाउस कहां पे बनाए गए हैं? Karnal के अंदर।
दोस्तों अगला क्वेश्चन है where is the Liberty shoes, यानी कि लिबर्टी का जो फैक्ट्री है, उद्योग है, वो कहाँ पे स्टेब्लिश है? दोस्तों Karnal में लिबर्टी शूज का Karnal में उद्योग है। अगला क्वेश्चन है which is the thirteenth district of Haryana state include in NCR? National capital region में तेरहवां जो डिस्ट्रिक्ट इंक्लूड किया गया वो Karnal है। Next question, where was the first HAFED cold store open in the state of Haryana? Cold store कहाँ पे ओपन किया गया है हैफेड का? दोस्तों Karnal में पहला हैफेड का कोल्ड स्टोर। अगला question, where is the first goshala jail establish? यानी गौशाला का मतलब क्या है कि यदि आप किसी गाय वगैरह को आप उसके खिलाफ कुछ निर्दयता दिखाते हो या फिर मार देते हो, उसके क्रिमिनल केस होता है यदि आप गाय को नुकसान पहुंचाते हैं और उसकी जेल होती है आपको Karnal में। अगला question, where was the state's first swimming pool indoor stadium establish? Indoor stadium आप याद रखिएगा, स्टेट का first swimming pool indoor stadium कहाँ पे स्टेब्लिश है? दोस्तों ये शहीद उधम सिंह गवर्नमेंट कॉलेज इंद्री Karnal में। नेक्स्ट क्वेश्चन है who founded Karnal and when? ये आपका पता है राजा कर्ण के द्वारा, और कब स्थापित किया गया? 1806 में। परंतु यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन है वो उस राजा कर्ण के द्वारा नहीं है, ये Karnal की, ये कहते हैं कि मॉडर्न सिटीज स्टेब्लिश किया गया था ब्रिटिश के द्वारा 1806 में किया गया था। Where will the university of health science be establish in the state? ये एक्चुअल में शुरू हो गई है, ये Karnal में है। Which is the first Lal Dora free village? Lal Dora से क्या समझते हैं आप? एक्चुअल में हरियाणा के अंदर क्या था कि कुछ गांव की जमीन ऐसी थी जो लाल डोरा के अंदर मानी जाती थी, जिसकी रजिस्ट्री नहीं होती थी, मतलब वो क्या था, जिसका कब्जा उसी की जगह, तो वो लाल डोरा फ्री कहा जाता था। बाहर की जमीन की रजिस्ट्री थी, परंतु लाल डोरा फ्री विलेज सबसे पहले हरियाणा के अंदर जो हो गया वो गांव है सिरसई, और ये Karnal के अंदर लोकेटेड है। Where the birth place of Google boy Kautilya Pandit? Kautilya Pandit बहुत फेमस हुआ था, इसकी जानकारी इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा थी बच्चे की, और ये कोहंड Karnal का था। दोस्तों which is the first panchayat of Haryana state to receive national Gaurav award? Haryana की फर्स्ट पंचायत कौन सी थी जिसको राष्ट्रीय गौरव अवार्ड मिला था? और ये था दुबड्डी Karnal में। नेक्स्ट है where is Liaquat Ali Khan the first finance minister of India? ये Karnal से था दोस्तों, लियाकत अली खान फाइनेंस मिनिस्टर था इंडिया का। अगला क्वेश्चन है where will the first plant to generate electricity from stubble be set up? पराली से बिजली पैदा करने का संस्थान या कारखाना कहाँ पे लगाया गया? ये Karnal के अंदर। Where was the first driving school of Haryana? दोस्तों ये भी Karnal इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने Karnal से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन है। ये है कि first district of Haryana in Swachh Bharat survey 2020, 2020 में हरियाणा का सबसे स्वच्छ भारत के सर्वे में Karnal पहला नंबर प्राप्त किया था। उसके बाद में सखी स्कीम चलाई थी जो स्प्रिंग वीमेन है, यानी कि वीमेन किसी भी प्रकार से यदि प्रताड़ित हैं तो उससे रिलेटेड सखी स्कीम चलाई थी जो 1 सितंबर 2015 से शुरू की गई थी और ये Karnal से इसकी शुरू हुई थी। और इसमें अगली इन्फॉर्मेशन है, Karnal is the first district of Haryana state to do online jamabandi. Online जमाबंदी सबसे पहले Karnal में से हुई थी और Karnal District ऑनलाइन जमाबंदी का पहला डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे बना था। फर्स्ट ट्रैफिक हेडक्वार्टर जो हरियाणा का बना था वो भी Karnal के अंदर बना था दोस्तों। और कंट्री का पहला एक इंटरनल सिक्योरिटी यूनिवर्सिटी, आप इंटरनल अफेयर्स की भी कह सकते हैं, ये यूनिवर्सिटी इस्टेब्लिश Karnal में होगी, अभी हुई नहीं है। और अगली इन्फॉर्मेशन है हरियाणा राज्य के सबसे कम जनसंख्या वाला नगर निगम। नगर निगम की बात करें तो Karnal में नगर निगम घोषित कर दिया सरकार ने, सबसे कम जनसंख्या वाला नगर निगम होगा Karnal के अंदर। और अगली इन्फॉर्मेशन है कि डिस्ट्रिक्ट जहां पे पंजाबी कम्युनिटी सबसे ज़्यादा रहती है वो Karnal District है। हरियाणा के अंदर किसी शहर में पंजाबी कम्युनिटी सबसे ज़्यादा रहती है तो Karnal जिला है, Karnal District है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, वो है कल्पना चावला से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है। इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन आपने देख ली थी पहले, कुछ अब हम देंगे आपको। क्या आप जानते हैं कि कल्पना चावला Karnal से बिलोंग रखती थी? यस। उसके बाद में हम जानते हैं कल्पना चावला ने बारहवीं जो स्कूलिंग की थी वो टैगोर पब्लिक स्कूल से की थी, जो Karnal के अंदर लोकेटेड है। अगली इन्फॉर्मेशन कल्पना चावला से रिलेटेड है कि उन्होंने इंजीनियरिंग की जो डिग्री की थी वो की थी पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज चंडीगढ़ से। अगली इन्फॉर्मेशन देखते हैं दोस्तों, और वो है कि अमेरिका के अंदर एक वे है, यानी कि स्ट्रीट है, एक सड़क है जिसका नाम कल्पना चावला वे रखा गया है। और इसी के साथ में दोस्तों कल्पना चावला की ऑटोबायोग्राफी का नाम है a age of times, a age of times. और कल्पना चावला के नाम से एक मेडिकल कॉलेज भी है जो कुटेल गांव के अंदर Karnal में इस्टेब्लिश किया गया है। दोस्तों आगे चलते हैं और ये कुछ इन्फॉर्मेशन और हैं कल्पना चावला से रिलेटेड। उनका जन्म हुआ था 1 जुलाई 1961 को और दोस्तों वो नासा में सेलेक्ट हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे को। उसके बाद में कल्पना चावला फर्स्ट टाइम उन्नीस सौ सतानवे में स्पेस में गई थी। उनकी मृत्यु 2003 में हुई थी। उनके कल्पना चावला के मिशन का नाम एस टी एस एटी सेवन था। और कल्पना चावला का व्हीकल जिसके अंदर उनकी डेथ हो गई थी उनका नाम, उसका नाम था कोलंबिया और उसकी मृत्यु हुई थी 1 फरवरी 2003 को। जब वो पृथ्वी पर लैंड कर रही थी उनका व्हीकल क्रैश हो गया 10 मिनट पहले, बस 10 मिनट का डिफरेंस था, तब उनका व्हीकल क्रैश हो गया। और क्या आप जानते हैं कि हरियाणा बोर्ड ऑफ education है जो, वो 10वीं और 12वीं के अंदर जो छात्राएं पहले नंबर पे आती हैं, फर्स्ट पोजीशन पे आती हैं, उनको कल्पना चावला अवार्ड देती है हरियाणा गवर्नमेंट। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कि editor of Punjab Kesari is resident of Karnal. Punjab Kesari के एडिटर Karnal के रहने वाले हैं, उनका नाम क्या है? Ashwani Kumar. Next question, in which district of Haryana buffalo has been cloned? Cloned buffalo Haryana के अंदर किस जिले में होती हैं? और यह Karnal. दोस्तों हरियाणा की ओनली केवल फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी स्टेब्लिश की गई है Karnal में, और ये आपको पता ही है कि फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी है मधुबन में है। और ये किस सन में स्टेब्लिश की गई थी? उन्नीस सौ छिहत्तर में मधुबन में। उन्नीस सौ तिहत्तर से पहले ये रोहतक में हुआ करती थी, बाद में इसको उन्नीस सौ छिहत्तर में मधुबन में स्थापित कर दिया था। अगला क्वेश्चन है, between which king and when did the Karnal war take place? Karnal war किसके बीच में और कब हुआ? Between Nadir Shah and Mughal empire Mohammad Shah took place उन्नीस सौ उनतालीस एंड नादिर शाह इसमें विनर रहे थे। और in which year there is a wheat research centre in Karnal district was establish? आपको पता है कि Karnal के अंदर एक वीट रिसर्च सेंटर भी है, किस सन में एस्टेब्लिश हुआ? उन्नीस सौ अठहत्तर में। अगला क्वेश्चन है, national animal genetic institute Karnal में एस्टेब्लिश हुआ था, ये कब हुआ था? तो दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में। अगला क्वेश्चन है, इग्नू का एक इग्नू सेंटर का एक रीजनल यूनिवर्सिटी सेंटर यहाँ पे है और ये कब स्टेब्लिश हुआ था? दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, when was the directorate director of will research D W R director यानी कि director of W A R establish Karnal में, कब हुआ? उन्नीस सौ अठहत्तर में। Who built Tarawadi fort? Tarawadi fort बारहवीं सेंचुरी में किसने बनवाया? दोस्तों पृथ्वीराज चौहान ने बनवाया था। Where is the training centre of Haryana police located? Haryana police का ट्रेनिंग सेंटर कहाँ पे लोकेटेड है? मधुबन में। अगला क्वेश्चन दोस्तों, where is the handicraft training centre establish? Handicraft centre Madhuban में लोकेटेड है दोस्तों। दोस्तों अब देखते हैं अगले क्वेश्चन को, in which district of Haryana the area come in Tarain? ये एक्चुअल में तराइन ही तराइन है, तो ये आप ध्यान में रखें, ये Karnal में है दोस्तों। When and between whom did the first and second battle of Tarain take place? Tarain का युद्ध किस किस के बीच में और कब हुआ? ग्यारह सौ इक्यानवे और बानवे पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में हुआ। What is the birth place of Aurangzeb son Azam? इसकी बात हम शायद कर चुके हैं और इसका तराइन Karnal में इनके ये पैदा हुए थे। What is the old name of Tarain? Tarain का पुराना नाम क्या था? इसका नाम था आजमाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, between whom and when did the third battle of Tarain take place? Tarain का तीसरा युद्ध ये बारह सौ पंद्रह में इल्तुतमिश और ताजुद्दीन ऐबक के बीच में हुआ। इल्तुतमिश इसमें विजयी रहा। Where is the Kalandar Shah dome? Kalandar Shah की डोम Karnal में है दोस्तों। और which was the capital of Nawab Nazakat Khan? ये Karnal हुआ करती थी नवाब नजाकत खान की कैपिटल। नेक्स्ट है, where is the Karn stadium located? ये Karnal में है। और कहाँ पे मित्रन साहब की टॉम लोकेटेड है? ये भी दोस्तों Karnal में है। और where is the tomb of five famous peers located?
पांच प्रसिद्ध पीर की टॉम कहाँ पे है? मधुबन के अंदर, Karnal में। When was the Karnal airport establish? दोस्तों 1967 में। और where is the agro base equipment manufactured, यानी कि कृषि से संबंधित इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर होते हैं Karnal में। Where is the potato technology centre located in the state of Haryana? दोस्तों ये है नीलोखेड़ी Karnal में। अगला क्वेश्चन है what is the share of Karnal in the total rice production of Haryana? Karnal का राइस प्रोडक्शन में हरियाणा में कितना परसेंटेज है? और ये लगभग 14% और थोड़ा सा इससे ज़्यादा है, 14.11% है, 14.11% आप कहेंगे। नेक्स्ट है where is the fort of Raja Ganpat Singh situated? Raja Ganpat Singh का किला कहाँ पे सिचुएटेड है? ये Karnal में है दोस्तों, और ये राजा गणपत सिंह जींद के द्वारा बनाया गया था, इनका एक किला जींद में भी है। Which are the sites related to Siswal civilization? Siswal civilization से रिलेटेड साइट्स कौन सी हैं? ये है कुंजपुरा, निसंग, डाचा और बहोता। अगला है question where is the Kishori Mal memorial located? दोस्तों ये है Karnal के अंदर। Where was the newspaper published by the Udichya Brahmin before independence in 1965? Newspaper जो 1925 में हुआ था, इंडिपेंडेंस से पहले उदीचा ब्राह्मण के द्वारा शुरू किया गया था और ये Karnal में शुरू हुआ था। In which district of Haryana state Atal Park has been built in which tallest statue of the Atal Bihari Vajpayee been installed? Haryana के अंदर अटल पार्क कहाँ पे बनाया गया है जिसमें उनकी सबसे लंबी मूर्ति स्थापित की गई है? दोस्तों ये छप्पन एकड़ में बनाया गया है और ये Karnal में है। Where was the Purushottam Pasa and Pratap library located? ये Karnal में है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, where is the Mata Prakash Kaur mute deaf and speech and handicapped centre establish? आप ये समझिए, माता प्रकाश कौर म्यूट यानी कि म्यूट मतलब जो मुकबधिर हैं उनसे रिलेटेड हैंडीकैप्ड सेंटर है और ये स्टेब्लिश है Karnal में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, where is the broadcasting centre of FM radio Mantra and radio Dhamaal establish? ये Karnal में है। रेडियो मंत्रा को आप याद रखिए और इसी के साथ में रेडियो धमाल को आप याद रखिए, दोनों ही Karnal के अंदर हैं। दोस्तों ये थे क्वेश्चंस हमारे सामने जो Karnal District से रिलेटेड थे और ये बहुत सारे क्वेश्चन हमने कवर किए। टोटल क्वेश्चन ये 103 हैं आपके सामने। उम्मीद करता हूं कि ये कंटेंट आपको पसंद आया होगा। दोस्तों हमारी वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा और थोड़ा कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि किस प्रकार के वीडियो आपको पसंद है, उसी प्रकार के लेके आने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए दीजिएगा इजाज़त, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं और उसके अंदर फिर लेके आते हैं एक अलग डिस्ट्रिक्ट को। तब तक का आपको नमस्कार, बहुत बहुत आपका धन्यवाद।